नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों सबसे पहले तो मैं यही अपडेट दे दूं कि जो एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में बेरोजगारी भत्ते के लिए फ़ाइल जमा होती है उसकी जो लास्ट डेट है वो 30 नवंबर है। ठीक है, आज 28 नवंबर है, तो 2-3 दिन जो भी आपके पास बचे हैं अपना काम पूरा कर लें। अब बात करते हैं दूसरी जो आज के न्यूज़पेपर में आई हुई है। ये देख लीजिए कि साधारण बेरोजगारी भत्ता स्कीम से मुंह मोड़ युवा saksham yojana की तरफ हो रहे डाइवर्ट। भाई जो saksham yojana है सबको पता है भाई उसमें किस तरह से भीड़ लगी हुई है। आज के समय में हरियाणा बेरोजगारी में नंबर 1 चल रहा है, तो बच्चों को काम चाहिए, सिर्फ बेरोजगारी भत्ते से काम नहीं चलता। इसलिए ये हालात हैं कि जब 2017-18 में, ठीक है, 2017-18 का जो सेशन था उसमें बेरोजगारी भत्ते के लिए लगभग 10,000 से ज़्यादा फाइल आती थी कार्यालय में, जिला कार्यालय में। ये एक जिला कार्यालय की बात है, एक साल के अंदर 10,000 से ज़्यादा फाइलें जमा हो जाती थी। वहीं 2020-21 में 500 से भी कम रह गई हैं। आप लोग समझ सकते हो कि अब सिर्फ बेरोजगारी भत्ते से काम नहीं चल रहा है युवाओं का, क्योंकि महंगाई और बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। सिर्फ भत्ते से काम नहीं चल रहा है। अब भत्ते के लिए सिर्फ जो 500 रुपये, 900 रुपये और मतलब 900 रुपये और 1500 रुपये और 3000 रुपये मिलता है, जो सिर्फ उससे काम नहीं चलता, क्योंकि वो तो 3 साल बाद स्टार्ट होता है। ठीक है, फाइल जमा करवाने के 3 साल बाद। अब सीधा ही बच्चे saksham yojana में काम करना चाह रहे हैं। अब जो बच्चे वैसे अब saksham yojana का क्या हाल है वो तो जो पहले से काम कर रहे हैं उनको पता है भाई किस तरह से 3-3 4-4 महीने से बहुत बार सैलरी भी नहीं आती, भत्ता नहीं आता, भाई काम किस तरह से मतलब किस डिपार्टमेंट में दे दिया जाता है और क्या दे दिया जाता है। ठीक है, लेकिन एक बात देखने की है कि अब बेरोजगारी भत्ते से काम नहीं चल रहा है, saksham yojana में बच्चे ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं। ठीक है, 10,000 के मुकाबले सिर्फ 500 फाइल आना इस बात का प्रमाण है कि अब युवाओं को रोजगार चाहिए, न कि सिर्फ बेरोजगारी भत्ता चाहिए। ठीक है, ये खबर जो आ रही है जींद भास्कर में है आज के। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि नई फाइल जमा की जा रही है। सांगवान जो अधिकारी हैं, जिला अधिकारी हैं, जिला रोजगार अधिकारी नरपेंद्र सांगवान ने बताया कि बेरोजगारी भत्ते के की नई फाइल 30 नवंबर तक जमा होगी। इसके बाद विभाग द्वारा उनकी फाइलों को वेरिफिकेशन कर, कर अप्रूव किया जाएगा। उसके बाद ही आवेदन आवेदक भत्ते के लिए पात्र होंगे। तो कोई भी काम हो डिपार्टमेंट में, किसी भी डिपार्टमेंट में सरकार के, एक सक्षम युवा ही ऐसा है जो सब कामों को कर देता है। चाहे वो सर्वे करने का काम है, पानी के बिल भरवाने का काम है, वैक्सीन वालों के साथ जाने का काम है, वही पशुओं को वैक्सीन लगाना है या फिर इंसानों को इंसानों को वैक्सीन लगाना, सब तरह का काम ही है जो सक्षम युवा कर लेते हैं। ऐसा काम जो सरकारी विभाग के कर्मचारी नहीं कर पाते वो सारा काम सक्षम युवा करते हैं। ठीक है, बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं इसमें क्या काम मिलता है जी, कहाँ पर मिलता है। काम तो आपके ज़िले में मिलता है, हो सकता है वो थोड़ी दूर भी मिल जाए, पास भी मिल जाए, लेकिन आप लोग यहाँ पर देखिए दस सक्षम युवाओं की लगाई ड्यूटी, फ़ोन कर बताएंगे दूसरी डोज पेंडिंग है। तो इस तरह का काम भी मिल सकता है भाई, आपको फ़ोन करने का काम दे दिया जाए, वैक्सीन जिनका नंबर आया उनको बुला लो, या फिर फैमिली आईडी बनवा लो, या फिर रजिस्ट्री करवा लो, जो आजकल काम चला हुआ लाल डोरे का ब्लॉक लेवल पर, ठीक है, गांव-गांव में, या फिर किसी प्रकार का कोई सर्वे करवा लो। सब काम, बिजली का बिल, पानी का बिल, कुछ भी है, सारे के सारे काम सक्षम युवाओं से करवाए जाते हैं। और फिर भी दोस्तों इतने कमेंट आते हैं, इतने कमेंट आते हैं, सच बताएं कि सैलरी के रिगार्डिंग सबसे ज़्यादा सैलरी कब आएगी इस डिस्ट्रिक्ट में, इस तहसील में, और जवाब देने वाला दोस्तों थक जाए कि इतने मतलब डिस्ट्रिक्टों से अलग अलग कमेंट आते हैं, क्योंकि मतलब तहसील लेवल पर भी ऑफिस होते हैं, कई बार डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आ जाती है भाई किसी डिस्ट्रिक्ट ऑफिस की, या फिर उसमें तहसील लेवल पर नहीं आ पाती, ठीक है। तो कई बार हम वीडियो भी बनाते हैं, कई बार जानकारी भी लेते हैं। अब एक ही ऑफिस में हर महीने अगर आप कॉल करते हैं तो आपका कॉल भी अटेंड करना बंद कर देते हैं। ऐसे ऐसे कर्मचारी बैठे हैं, और बहुत सारे कर्मचारी मतलब एक तरह से उसको क्या कहते हैं भाई, एक तरफ चलाने के लिए काम को वैसे ही बोल देते हैं, ठीक है दस दिन बाद आ जाएगी, ठीक है पंद्रह दिन बाद आ जाएगी, हाँ काम कर दिया है अभी आ जाएगी, चार दिन के इस सप्ताह के अंदर आ जाएगी। वो सिर्फ काम चलाओ काम करने के लिए ऐसे बच्चों को भी बहकाते रहते हैं, ऐसे भी चीज़ें देखने में आती हैं। तो साथियों साथ मिलकर अपना, ठीक है, जब तक अपनी सबसे मेन काम अपनी तैयारी करते रहिए। saksham yojana के भरोसे नहीं रहा जा सकता। छः छः महीने भी बहुत सारे बच्चों की सैलरी है, भत्ता है, नहीं आता है, परेशानी। और जब लगातार बच्चे बढ़ रहे हैं, वो जो लाखों बच्चे हैं, जो बीस हज़ार बच्चे थे वहाँ पर, वो बीस हज़ार बच्चे हर साल हो सकता है अब उनमें से पंद्रह से सोलह हज़ार बच्चे तो saksham yojana में शिफ्ट हो जाएं धीरे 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 धीरे। हर साल लाखों बच्चे मतलब, मतलब हज़ारों बच्चे जुड़ रहे हैं, और इस तरह से लगातार परेशानी बढ़ रही है और बजट बढ़ नहीं रहा है। और जैसे जैसे साल का अंत आता जाता है, बजट ख़त्म होता जाता है डिस्ट्रिक्ट ऑफिसों के पास, और लगातार परेशानी बढ़ती रहती है। हालांकि इस महीने में भी आया है, छः सात डिस्ट्रिक्टों के रुपये आए हैं, ठीक है, लेकिन पूरी तरह से नहीं आते, वो भी हो सकता है चार महीने का पेंडिंग हो, दो महीने का आ गया, एक महीने का आ गया। तो लगातार अपना अपडेट रहिए और अपडेट के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। saksham yojana से सभी प्रकार की जानकारी पानी है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.